नमस्कार, स्वागत है आप सभी का COMPETITION ACADEMY के डिजिटल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म पर और यूट्यूब चैनल पर। मैं हूँ श्री पांडे। कैसे हैं आप सभी? सबसे पहले तो आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो कि एसआई भर्ती परीक्षा फिर से आपके सामने आ चुकी है और आज हम इसी विषय पर अपनी चर्चा करने के लिए आए हैं। वैसे तो बात करें तो एसआई का सिलेबस बहुत बड़ा है, परंतु उसके एक छोटे से पार्ट पर मैं आज चर्चा करने वाला हूँ और वो होने वाला है कि कंप्यूटर की सामान्य जानकारी। कंप्यूटर की सामान्य जानकारी से विगत वर्षों में किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए, उसका सिलेबस क्या है, क्या सिलेबस से जो प्रश्न है वो मैच करता है, अगर सिलेबस के आधार पर कौन सी बुक प्रिफर करनी चाहिए, इन सारे विषय पर हम अपनी चर्चा करने वाले हैं। साथ ही मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि हमने, हमारी संस्था ने एसआई भर्ती परीक्षा को ध्यान में रखते हुए बहुत ही कम कीमत पर एसआई की ऑनलाइन बैच हम लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें प्रॉपर लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी। एक दिन में चार या पाँच क्लासेस डेली एक निश्चित समय में आपको मिलेंगी। जिस प्रकार से स्टूडेंट्स ऑफलाइन क्लास में आकर बैठ के पढ़ते हैं, बिल्कुल वैसे ही एक प्रॉपर लाइव क्लास का शेड्यूल आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारे इस प्रयास में आप हमारा साथ दें। चलिए सबसे पहले अब बात करते हैं सिलेबस क्या कहता है कि कंप्यूटर की सामान्य जानकारी, इस पर कितने नंबर के प्रश्न आते हैं, कितने प्रश्न रहेंगे, ये हम देखते हैं। तो सबसे पहले कंप्यूटर की सामान्य जानकारी से हम देख पा रहे हैं कि हमें परीक्षा में कुल पाँच प्रश्न आएँगे, ठीक है। और ये जो पाँच प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का होगा, अर्थात कुल हमें पंद्रह अंक प्राप्त करने होंगे यहां से। पाठ्यक्रम क्या कहता है कि कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी के संबंध में छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल बोर्ड की बारहवीं कक्षा के पाठ्यक्रम के समतुल्य जानकारी। सिलेबस डिफाइन नहीं किया गया है कि क्या यहां से आने वाला है। तो सबसे बेहतरीन तरीका क्या होगा कि एक व्यापम जो प्रश्न पत्र लेता है उस आधार पर पढ़ें। अब यहां पर पेपर कौन ले रहा है? व्यापम नहीं ले रहे हैं जी, पीएससी ले रहे हैं, ठीक है। तो जो पीएससी का पैटर्न रहता है वो किस प्रकार का रहता है ये भी थोड़ा समझना होता है, ठीक है। हो सकता है कि वह एनालिटिकल रूप में आपको प्रश्न दे दे। प्रकार के प्रश्न के लिए क्या रहना है, हमको तैयार रहना है। कौन सी बुक प्रिफर करें? तो कंप्यूटर विशिष्ट परिचय ये किताब जो है, चाहे कोई भी एग्जामिनेशन हो, इसको डिजाइन ही ऐसा किया गया है कि हर एग्जामिनेशन आप पढ़कर छत्तीसगढ़ का कोई भी एग्जामिनेशन जिसमें कंप्यूटर आता है, सामान्य जानकारी वाला सिलेबस है, आपके लिए ये बेहतरीन किताब होगी। साथ ही जब आप थ्योरी पढ़ लेते हैं उसके बाद कंप्यूटर विशिष्ट परिचय जो वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न है, यहाँ पर आप वस्तुनिष्ठ का सामना करते हैं, जिससे कि आपकी तैयारी का स्तर क्या पहुँचा है, आप अपने आप को क्या कर सकते हैं, अपने आप को जांच पाते हैं, ठीक है। चलिए किस प्रकार के प्रश्न आए हैं इस पर हम अपनी चर्चा करते हैं। देखते हैं प्रश्न। सबसे पहला ये तो अपना मेंस का सिलेबस है ना, इस पर चर्चा करेंगे हम। इसमें कुल 200 अंक के प्रश्न आने वाले हैं। कंप्यूटर जो इन्होंने विशेष कंप्यूटर सेलेक्ट किया है, उनके लिए वो सिलेबस होगा। चलिए अब प्रश्न देखते हैं किस प्रकार के प्रश्न जो है हमको यहाँ पर दिखाई देने वाले हैं। यहाँ स्क्रीन पर आपको पहला प्रश्न दिख रहा है। साइबर क्राइम के विषय में शिकायत दर्ज करने हेतु हेल्पलाइन नंबर है hundred, one one two, one zero nine three, one zero nine eight. चार ऑप्शन है हमारे यहाँ पर। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर जो होगा, इन चारों में से कोई सा नहीं होगा। यहाँ पर ऑप्शन देने में पेपर में गड़बड़ी हो गई थी। एक्चुअल में one zero one nine three zero ये होता है साइबर क्राइम शिकायत दर्ज करने हेतु हेल्पलाइन नंबर। क्या? वन नाइन थ्री ज़ीरो। परंतु यहाँ पर क्या दिया हुआ है? वन ज़ीरो थ्री नाइन और वन ज़ीरो थ्री नाइन तटीय सुरक्षा नियंत्रण का नंबर है। वहीं पर 100 जो है वो पुलिस सहायता हेतु यूज किया जाता है और 112 नंबर एक के नंबर सब्बो पर पुलिस सहायता हेतु, ठीक है। तो ये सारी चीजों को ध्यान रखिएगा। वहीं पर यहाँ पर 1098 दिया हुआ है, वो है चाइल्ड हेल्पलाइन नंबर। तो ये एक प्रकार से ऐसा क्वेश्चन है तो जनरली किसी बुक्स में आपको नहीं मिलता, ये जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन है, ठीक है कि नहीं। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि इस प्रकार के प्रश्नों को आपको सामना करना पड़ सकता है। ये दूसरा प्रश्न कौन सा है? दूसरा प्रश्न है हमारा, थिसॉरस टूल का प्रयोग एमएस वर्ड में किसके लिए किया जाता है? तो अब यहाँ से प्रश्न आ गया, एक प्रैक्टिकल अप्रोच वाला एमएस वर्ड से हमको एक क्वेश्चन हमको देखने को मिला। तो जनरली पहले एमएस वर्ड से इस सेगमेंट से क्वेश्चन आता था कि स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक करने के लिए किस शॉर्टकट की का हम प्रयोग करते थे, एफ सेवन वाला, ठीक है, ये क्वेश्चन आता था। पर अब यहाँ पर प्रश्न क्या है हमारा बदल चुका है, थिसॉरस टूल बोल रहा है, तो इसका आंसर होने वाला है ये पर्यायवाची और विलोम शब्दों को चयन करने के लिए, प्राप्त करने के लिए थिसॉरस टूल का प्रयोग किया जाता है। तो इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है? इससे ये शिक्षा मिलती है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल हो, तो उसके जो टैब्स होते हैं जो ऊपर में फाइल मेन्यू में, उन टैब्स के अंदर के क्या विकल्प हैं, वो विकल्प हमें कहां पर मिलेंगे और उन विकल्पों का प्रयोग कैसे होता है, ये हमको क्या होगा समझना होगा, ठीक है। तो एक यहां पर अपना दिमाग आप रखेंगे कि इस प्रकार की चीजों को भी हमको रखना है। अगला प्रश्न जो था वो देखते हैं, वह विज्ञान है जो ऐसी मशीनों का निर्माण करते हैं, का प्रयास करता है, जो उसी प्रकार की बुद्धि प्रदर्शित करती हैं जो मनुष्य करते हैं। मतलब कि मनुष्य के प्रकार की बुद्धि वाला प्रश्न है कि कौन सा इसमें से कौन सी शाखा है जो इस पर काम कर रही है। ऑप्शन दिया हुआ है नैनो विज्ञान, nano technology, simulation, artificial intelligence, AI.
तो सभी को पता है कि हम ह्यूमन के जैसे काम करने वाली मशीनें बनाते हैं, जो कि किसके अंदर आता है? वो आता है हमारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के अंदर में, जिसमें मशीन लर्निंग उसकी शाखा है, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, ये सारी चीजें जो कि एआई की क्लास में मैंने आपको पहले ही वीडियो के माध्यम से पढ़ाया है, वो आप ध्यान में रखेंगे। तो इसका उत्तर क्या था? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। ये भी सामान्य प्रश्न था। अगला क्वेश्चन, ये भी सरल प्रश्न है। देखिए, वर्ड डॉक्यूमेंट्स के लिए डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? Dot D O C, dot W R D, dot word, dot text. Answer क्या होगा इसका? डॉट डी ओ सी। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं। ये पांचवा प्रश्न, अंतिम प्रश्न। जब आप एक्सेल फाइल्स किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में सम्मिलित करते हैं तो डेटा खालिस्तान होता है। ठीक है, यहां पर बोला एक्सेल, जब आप एक्सेल फाइल किसी वर्ड दस्तावेज में, ठीक है, एक्सेल और वर्ड दोनों की बात कर रहा है, तो उसको उसमें समाहित करते हैं तो वो फाइल क्या कहलाता है? तो ध्यान देंगे, वो क्या कहलाता है? लिंक्ड फाइल कहलाता है, लिंक्ड फाइल, जुड़ा हुआ फाइल। ठीक है, पर यहां पर एक दिया हुआ है हाइपर लिंक क्या है? तो हाइपर लिंक क्या है? जैसे कि मेरे पास कोई भी सेंटेंस लिखा हुआ है, my name is X Y Z. अब मैं क्या करता हूं, इसमें से एक्स वाई जी को सेलेक्ट करता हूं और सेलेक्ट करके मैं शॉर्टकट की प्रेस करता हूं कंट्रोल प्लस के। जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस के करूंगा मेरे पास एक विंडो ओपन होगी, वो विंडो कहलाएगी हाइपरलिंक विंडो, और उस हाइपरलिंक विंडो के माध्यम से मैं इस एक्स वाई जी में कोई भी दूसरी फाइल का एड्रेस स्टोर कर सकता हूं। क्या कर सकता हूं? इसको किसी इस टेक्स्ट को किसी फाइल से लिंक कर सकता हूं। मान लेते हैं मैं यहां पर हाइपरलिंक सेलेक्ट करता हूं और एक इमेज को मैं इसके साथ क्या कर देता हूं, अटैच कर देता हूं। अब जो इसका कलर पहले नॉर्मल था, अब वो मुझे डार्क और नीला दिखाई देने लगेगा। मतलब कि मेरा हाइपर लिंक क्रिएट हो गया। इसका मतलब ये कि जब भी मैं इस डार्क गाढ़े नीले टेक्स्ट पर डबल क्लिक करूंगा या क्लिक करूंगा तो मुझे ये इमेज ओपन हो जाएगा, या फिर मुझे अगर मैं इस पर कोई लिंक डालता हूं तो वो लिंक ओपन हो जाएगा। कहने का मतलब ये हाइपर लिंक जो होता है वो किसी दूसरे दस्तावेज के लिंक को अपने अंदर स्टोर करके रखने की क्षमता रखता है। ये कहलाता है हमारा हाइपरलिंक। तो इस प्रकार से आपने देखा कि ये पांच प्रश्न पूछे गए। प्रश्न का स्तर भी आपने देखा कि अगर मैं कहता हूं कि बारहवीं लेवल का, तो इसमें से दो तीन प्रश्न बारहवीं लेवल के थे, पर जो दो तीन प्रश्न थे वो ऐसे ही ऐसे व्यक्ति से बनेंगे जिन्होंने कंप्यूटर में क्या किया होगा, प्रैक्टिकल किया होगा। परंतु ये सारे के सारी चीजें आपको हमारी किताब में इस एग्जाम देने के पहले ही थी हमारे किताब में, तो जो स्टूडेंट्स ने ये किताब फॉलो किया होगा उनको बहुत लाभ हुआ होगा। दूसरी बात मैं आपको ये बताऊं, अभी छात्रावास अधीक्षक का जो एग्जामिनेशन हुआ था उसमें मैंने प्रॉपर आपसे कहा था कि 25 क्वेश्चन जो रहेंगे वो मेरे पढ़ाए हुए आएँगे, हमारी किताब से आएँगे, पर उसके अलावा जो अन्य प्रश्न चार या पाँच प्रश्न आपको बाहर से मिल सकते हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट वही हुआ था। इवन मैंने पेपर के पहले दिन जो आपके लिए वीडियो बनाई थी वहाँ से ही बारह प्रश्न जो है पेपर में थ्रू आउट आ गए थे मेमोरी टॉपिक से, है कि नहीं? तो एक्सपीरियंस जो होता है उस आधार पर चीजों को मैं आपसे साझा कर रहा हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको तैयारी करनी है तो आप हमारा डिजिटल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म में हमारा जो गूगल प्ले के माध्यम से डिजिटल एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म की जो क्लासेस हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं। COMPETITION ACADEMY DIGITAL CLASSES नाम से आपको वहाँ पर मिल जाएँगे। यहाँ पर अगर आपको ऑनलाइन क्लास कंप्यूटर की परचेस करनी है तो मात्र एक पिज्जा से भी कम दाम में फाइव हंड्रेड रुपीज में आपको प्रॉपर क्लास है यहाँ पर हम प्रोवाइड करा रहे हैं, जिसमें कंप्यूटर का एक पूरा टॉपिक मिल जाएगा। साथ ही कल से आपको एसआई की बिल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, वो भी बहुत कम दाम में हम आपके लिए उपलब्ध करा रहे हैं। प्रॉपर लाइव क्लासेस चलेंगे, दिन में चार या पाँच क्लासेस डेली आपको एक निश्चित समय में जिस प्रकार से ऑफलाइन स्टूडेंट की क्लासेस चलती हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर क्लासेस मिलेंगी। तो इस प्रकार के लाइव क्लास के लिए भी आपको प्रॉपर तैयार रहना है। ये प्रयास हम आपके लिए कर रहे हैं और ये मान के चलिए कि ये आपके लिए बहुत लाभप्रद होगा। आप घर पर बैठे बैठे आप क्या कर पाएँगे, ऑनलाइन की तैयार, ऑनलाइन माध्यम से बहुत अच्छी तैयारी कर पाएँगे। साथ ही साथ अगर मैं बात करता हूँ तो हमारी बहुत सी किताबें आपको उपलब्ध हैं जो प्रत्येक एक एक टॉपिक को कवर करती हैं। आप देख पाएँगे कि यहाँ पर जनरल इंग्लिश की एक किताब आपके लिए बहुत ही बेहतरीन तरीके से, जिनको इंग्लिश प्रॉपर समझ में नहीं आती उनको हिंदी में समझाते हुए इंग्लिश की किताब आपके लिए डिजाइन की गई है। साथ ही गणित की तीन भाग आपको हमको देखने को मिलेंगे। पहला तो ये जो बेसिक गणित का है, ठीक है, साथ ही साथ आपको गणित का सॉल्व पेपर मिलेगा, रीजनिंग का सॉल्व पेपर मिलेगा। तो ये सारे जो पेपर, ये जो सारी किताबें हैं, ये आपकी तैयारी में चार चाँद लगाने वाली हैं। आप कितनी चीजों को कहाँ कहाँ से खोज कर लेके आएँगे, जब आपको चीजें एक जगह मुहैया हो जा रही हैं तो सबसे बेस्ट होगा ये आपके लिए। और एक बात मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अभी ऐसा ही कि एक कंबाइंड बुक भी हम आपके लिए लेकर आएँगे, पर ये मान के चलिए तैयारी जो आपको करनी है वो बहुत ही ठहर के आराम से करनी है, ठीक है। बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, बहुत ज़्यादा मारा मारी है, हड़बड़ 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 में काम नहीं करना है। आराम से एक समय लीजिए, प्रॉपर पढ़ाई करिए, आप ये मान के चलिए कि सफलता आपको मिलेगी। जब पोस्ट थोड़े ज़्यादा होते हैं तो चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं स्टूडेंट्स के। अब आपके साथ कौन लोग लड़ रहे हैं, जिन्होंने 2018 में तैयारी की हुई है, जिन्होंने 2018 का एग्जाम पास किया हुआ है, वो आपके साथ लड़ रहे हैं। तो आपको जो नए स्टूडेंट हैं उनको मन लगा करके पूरा फोकस करके क्या करना है जी, पढ़ाई को हमको करना है, ठीक है। ऑनलाइन क्लासेस जो हमारी कल से प्रारंभ होने वाली हैं उसके विषय में मैं अलग से जानकारी आपके लिए लेकर आऊंगा, ठीक है। तो प्रॉपर क्या करना है, आपको कोऑर्डिनेट करना है, हमारे साथ आपको जुड़े रहना है। आपको क्लास की झलकियां यूट्यूब के माध्यम से दिख जाएँगी, आप प्रॉपर हमारे साथ जुड़े। तो ये सारी बातें।
मैं आज करने के लिए आपके साथ आया हुआ था। आपसे फिर से मुलाकात होगी हमारे YouTube चैनल पर। तब के लिए नमस्कार, धन्यवाद।